हलो दोस्तों सेंट्र निविए विकरला से एक अपडेट आए हुआ है जो कि पेचिटी से रिलेटेड है इसके अंदर पेचिटी की डेट 6 फरबी तक बढ़ा दी गई है यह आप देख सकते हैं लिखा हुआ भी आ रहा है आप देख सकते नहीं इसको और यदि दोस्तों आप आप ने हमारी ये पुराने वीडियो इससे रिलेटेड नहीं देखी है तो आप इसके बार में दोबारा से देख सकते हैं इसके अंदर क्या लेजिविल्टी चाहिए आप देख लीजिए यदि कि इसके पास में मास्ट्र डिग्री है 55 परसंट मार्क्स के साथ में तो वह जेएंगे 55 परसंट मार्क्स होने चाहिए मिनमम और यह देख साथ 4 यर की बैचलर डिग्री है तो 75 परसंट से अभव है किसी ए तो भी इलिजिविल्ड डिग्री है 55 मार्क्स के साथ में तो वह भी इलिजिवल है तो देखें दोस्तों को इसके अंदर डारेट इंटरव्य के लिए एफ्लिक्शन मंगई हैं तो इसके अंदर इंट्रेंस एक्जाम नहीं होगा देख लिजिए इसके अंदर आगे क्या एक्जिव्टी चाहिए मास्टर डिग्री या वोरियल बेचली डिग्री के लवा यदि किसी ने जुनियर रिसर्च फैलोशिप यूजिसी सी आइसार यूजिसी नेट या कोई भी गवर्मेंट अजनसी से या नेशनल लेवल का कोई नेट गेट सीड को एक जाम पास किया हुआ है तो वो डारेट इं इस बात का आप दियान रखेगा देख लीजिए दोस्तों इसके अंदर इन्होंने प्रसेजर फोर एडिमिशन बताया है कि इंटर्वी होगा और जो आपको इंटर्व्यू के अंदर दिखाना होगा और उसके बार में कोशन वगरा जो भी है पूछे जाएंगे तो उसके पर आपका सेलेक्शन हो सकता है सीटे देख लीजिए दोस्तों सीट से पहले आप यह एप्लिशन फीज देख लीजिए जनरल और OBC के लिए एक जारव फीज रहेगी और STPWD के लिए पांसुर फीज रहेगी इस टेट को अप छोड़ दीजिएगा यह 25-23 दिखाऊ है क्योंकि यह पुराना नोटिवेशन है नई डेट 6 फर भी तक हो गई है आप अप्लाई कर पाएंगे उसके लिए आपको लिंक भी डिस्क्रिश सीटे भी बताई है तो आप यह देख लिजिएगा इसके अंदर टोटल 26 सब्जेट के अंदर आविदन मांगे है इनोंने सीटे भी काफी मात्रा में है और इसके लास्ट टेट 6 फर भी तक ही रहेगी तो आप इस टेट को मत देखिएगा दोस्तों आपको हमारी यह जानकर अच्छी लगी हो तो आप हमारी चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप हमें टेलिक्राम पर भी जोइन कर सकते हैं